हेलो एवरीवन, मैं हूं Diksha और एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल Diksha's_perfect_plate में। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं चॉकलेट पैनकेक की बहुत ही डिलीशियस रेसिपी। तो चलिए देखते हैं बिना देरी किए कि इस रेसिपी को कैसे बनाना है। यहाँ मैं ले रही हूँ आधा कप मैदा और इसी के साथ आधा कप ही आटा। तो मैं यहाँ आटा और मैदे का मिक्स ले रही हूँ। आप चाहें तो सिर्फ आटे का या फिर सिर्फ मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको थोड़ा हेल्दी बनाना है तो सिर्फ आटे का यूज़ करिए, वरना दोनों का यूज़ करिए। तो दोनों का यूज़ करने से ये बहुत टेस्टी बनता है। और उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ कप के करीब कोको पाउडर। तो मैंने इसे बड़े बोल में शिफ्ट कर लिया है क्योंकि वो छोटा पड़ रहा था। और इसी के साथ एक कप मैंने यहाँ दूध लिया है। तो ये चिल्ड जो फ्रिज में दूध रहता है वो है। आप इसमें वार्म मिल्क या नॉर्मल टेम्परेचर का मिल्क यूज़ ना करें। और मैं यहाँ थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इसको विस्क कर रही हूँ। तो थोड़ा-थोड़ा ही दूध डालें क्यों ताकि जो लम्स हैं वो फॉर्म ना हो और कंसिस्टेंसी इसकी बनी रहे, ठीक रहे। तो इसीलिए थोड़ा-थोड़ा दूध डालें। ये देखिए मैं थोड़ा-थोड़ा डाल के ही इसको मिक्स कर रही हूँ। अगर हम इकट्ठे ज़्यादा डाल देंगे तो क्या होगा कि मे बी हमारा बैटर थिक हो जाए और सॉरी थिन हो जाए, तो वो हम नहीं चाहते। तो इसके लिए मैं, मैंने यहाँ एक कप पूरा दूध डाल दिया है। उसको मैं अच्छे से विस्क कर रही हूँ। ये देखिए अभी इसकी कंसिस्टेंसी बहुत थिक है, तो हमें ऐसा नहीं चाहिए। तो मैं यहाँ थोड़ा सा पानी भी ऐड कर रही हूँ। ये देखिए थोड़ा थोड़ा ही पानी डाल के मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और इसको मिक्स करती जा रही हूँ। तो एक कप दूध और करीब आधा कप पानी मैंने यूज़ किया है इसमें। ये देखिए, तो हमें कुछ ऐसी कंसिस्टेंसी चाहिए। तो आप अपने अकॉर्डिंग पानी यूज़ कर सकते हैं एक्स्ट्रा। और इसी के साथ मैं इसमें लगभग आधा कप के करीब Powdered Sugar ऐड कर रही हूँ। आप इसकी जगह जैगरी पाउडर यूज़ कर सकते हैं या फिर इसमें हनी भी डाल सकते हैं, बट मैं शुगर ऐड कर रही हूँ। और इसको अच्छे से विस्क कर दिया है। और शुगर ऐड करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ लगभग एक टेबल स्पून जितना Baking powder. तो Baking powder से क्या होगा ना, बहुत सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनेंगे हमारे जो पैनकेक्स हैं। और इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। ये देखिए, तो ध्यान रखिएगा इसमें कोई लम्स ना रहे, इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। देखिए कैसे स्मूथ सा बैटर बना है। और इसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ बटर, लगभग वन टेबल स्पून। और बटर डालने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ Baking soda, जो नॉर्मल हम खाने में यूज़ करते हैं, वही लगभग वन फोर्थ टी स्पून या शायद उससे भी कम होगा, बहुत थोड़ा सा डालना है। और इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। ये देखिए, तो इसको थोड़ा सा चला देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी ही रहनी चाहिए। अब चलते हैं अपने पैन की तरफ और उसको ग्रीस कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ तवा लिया है, इसको मैं थोड़ा सा बटर से ग्रीस कर रही हूँ। आप यहाँ पे ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, बट फ्लेवरलेस ऑयल यूज़ करिएगा ताकि टेस्ट ना आए उसमें। और इसमें मैं वन स्पून इसमें मैं बैटर डाल रही हूँ। तो आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं, आपको कैसा साइज़ चाहिए। मैं थोड़ा बड़ा ही साइज़ में बना रही हूँ, आप छोटे भी रख सकते हैं और छोटे-छोटे बना के अपने बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो ये देखिए कैसे ऊपर बबल्स आ गए हैं, उसका कलर डार्क हो गया है। जब ऐसा हो जाए तब मैं इसको टर्न कर दूँगी। तो ध्यान रखिएगा इसको बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, एकदम क्रिस्पी नहीं करना है या कड़ा नहीं करना है, बस हल्का सा सेकना है और इसे सॉफ्ट ही रखना है, तब तक हमें इसे उतार लेना है। तो पलटने के बाद लगभग थर्टी सेकेंड्स मैंने इसे कुक किया होगा, मोर या फिर ज़्यादा से ज़्यादा forty to forty five seconds. उसके बाद मैं इसको उतार रही हूँ। इसके बाद मैं अगला पैनकेक बनाने के लिए पैन को थोड़ा सा बटर डाल रही हूँ और इसमें मैं थोड़ा सा बैटर डाल दूँगी। ये देखिए, तो आप चाहें तो बिना बटर के भी इसको बना सकते हैं, बिल्कुल आपकी चॉइस है, बट मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ। और देखिए कैसे बबल्स आ गए हैं और थोड़ी देर बाद इसका कलर चेंज हो जाएगा, तब हम इसको टर्न कर देंगे। देखिए कैसे इसका कलर चेंज हुआ है, इसको मैं टर्न कर दूँगी ऐसे और इसको लगभग forty to forty five seconds फिर से कुक करूँगी। और फिर इसको forty to forty five seconds हो गए हैं, मैं इसको उतार लेती हूँ। ये देखिए हमारे पैनकेक्स यमी से बिल्कुल रेडी हैं। बहुत ही यमी लगते हैं ये खाने में, बट ये बहुत सिंपल लग रहे हैं। इसको मैं थोड़ा सा गार्निश करूँगी चॉकलेट सॉस के साथ। आप घर पे बनी हुई जो चॉकलेट गनाश होती है उससे भी इसको गार्निश कर सकते हैं, या फिर चॉकलेट सॉस जो मार्केट में मिलती है उससे भी गार्निश कर सकते हैं। और आप चाहें तो इसको हनी या मेपल सिरप से भी गार्निश कर सकते हैं, बिल्कुल आपकी चॉइस है। बट क्योंकि हम चॉकलेट पैनकेक्स बना रहे हैं तो चॉकलेट तो जाना बहुत ज़रूरी है। तो ये लीजिए हमारे यमी से चॉकलेट पैनकेक्स बन के बिल्कुल रेडी हैं। ये आप ब्रेकफास्ट में इंजॉय करिए, बच्चों को टिफ़िन में दीजिए, बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में और कभी-कभी तो यार ये चलता है। तो यहाँ मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं, कितने आराम से स्पून इसमें जा रहा है। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा ओवर कुक कर देंगे ना तो ये बिल्कुल भी ईजीली नहीं कट होगा, तो इसका ध्यान रखिएगा। ये लीजिए हमारे पैनकेक्स। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा, मैं बिल्कुल श्योर हूँ कि आपको बहुत पसंद आएगी। और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।